Maharashtra में कोरोना की दूसरी लहर का कहर जारी है। शनिवार को एक बार फिर यहां पैंतीस हजार से अधिक लोग कोरोना संक्रमित पाए गए तो एक सौ छियासठ लोगों की मौत हो गई। पिछले साल अक्टूबर के बाद से एक दिन में सबसे अधिक मौतें हुई हैं। मुंबई में भी पिछले 24 घंटों में रिकॉर्ड 6000 से अधिक मरीज मिले हैं। देश में सर्वाधिक कोरोना केस Maharashtra में मिल रहे हैं। शनिवार को राज्य में पैंतीस हजार सात सौ छब्बीस लोग कोरोना संक्रमित पाए गए। इसके बाद यहां मरीजों की कुल संख्या बढ़कर छब्बीस लाख तिहत्तर हजार चार सौ इकसठ हो गई है। चौबीस घंटे में एक सौ छियासठ लोगों की मौत के बाद मृतकों की कुल संख्या चौवन हजार तिहत्तर हो गई है। चौबीस घंटे में राज्य में चौदह हजार पाँच सौ तेईस मरीज डिस्चार्ज किए गए। अब तक कुल तेईस लाख चौदह हजार पाँच सौ उन्यासी लोग यहां कोरोना को मात दे चुके हैं। राज्य में अब कुल एक्टिव केसों की संख्या तीन लाख के पार चली गई है। यहां देश के सर्वाधिक तीन लाख तीन हजार चार सौ पचहत्तर एक्टिव केस हैं। मुंबई की बात करें तो यहां पिछले चौबीस घंटों में छह हजार एक सौ तेईस लोग कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। देश की आर्थिक राजधानी में अब तक कुल तीन लाख इक्यानवे हजार सात सौ इक्यावन लोग इस वायरस की चपेट में आ चुके हैं। कोरोना वायरस के मामलों में हाल में हुई बढ़ोतरी पर काबू करने के लिए जूझ रही Maharashtra सरकार ने राजनीतिक और धार्मिक सहित सभी प्रकार की सभाओं के आयोजन पर पूर्ण प्रतिबंध की शनिवार को घोषणा की। एक सरकारी आदेश में कहा गया है कि रेस्तरां, उद्यान और मॉल रात आठ बजे से सुबह सात बजे तक बंद रहेंगे। आदेश में यह भी कहा गया है कि लोगों को रात आठ बजे से सुबह सात बजे के दौरान समुद्र तटों पर जाने की अनुमति नहीं होगी। ड्रामा थिएटर भी शनिवार रात से बंद रहेंगे। ये आदेश शनिवार की मध्यरात्रि से लागू होंगे।